मैं आपसे हमेशा कहता हूं, अगर आपका सवाल इंटरेस्टिंग हुआ तो उसके ऊपर मैं वीडियो बनाने की जरूर कोशिश करूंगा। तो ऐसा ही एक इंटरेस्टिंग सवाल आया है, पहले तो हम इस सवाल को पढ़ते हैं। इन्होंने लिखा है, सर sliding window लगाने के लिए खिड़की को ग्रेनाइट लगाना जरूरी है क्या, इस पर वीडियो बनाओ। देखिए दोस्तों, ये सवाल इंटरेस्टिंग इसीलिए है क्योंकि जैसा कि आपने देखा होगा, आजकल जब भी हम sliding window लगाते हैं तो खिड़की के चारों बाजू को आपका ग्रेनाइट लगा हुआ होता है। और जैसे कि आपको पता होगा, घर में खिड़कियां भी अच्छी खासी होती है, जिनके ऊपर इतना ग्रेनाइट लगाने के बाद आपका खर्च भी बढ़ जाता है। तो अगर आपको खर्च कम करना है तो क्या ये पॉसिबल हो सकता है कि बिना ग्रेनाइट को लगाए हम sliding window को लगा पाए? पहले तो हम ये समझते हैं कि हम ग्रेनाइट खिड़की के लिए क्यों लगाते हैं। इसका सबसे पहला रीजन ये होता है कि दिखने में ये बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। दूसरा रीजन ये होता है कि खिड़की जो है हमारी एकदम परफेक्टली फिट हो पाती है इस ग्रेनाइट फ्रेम के अंदर, और जब भी हम इसे सिलिकॉन से फिल कर देते हैं तो पानी जो है वो अंदर नहीं आ पाता है। तो ये मुख्य कारण होते हैं जिनकी वजह से ग्रेनाइट फ्रेम को लगाया जाता है। पर शुरुआत में जब लकड़ी की window का इस्तेमाल कम होने लगा और sliding window का इस्तेमाल बढ़ने लगा तो शुरुआत में ऐसा नहीं था। शुरुआत में जो है सिर्फ बॉटम में यानी कि window sill को सिर्फ और सिर्फ मार्बल को लगाया जाता था, और आज भी बहुत सारी जगह पर window के बॉटम में यानी कि सील को ही सिर्फ ग्रेनाइट या फिर मार्बल को लगाया जाता है। आगे चल के window के चारों बाजू को मार्बल लगाया जाने लगा, उसके बाद में ग्रेनाइट का भी इस्तेमाल बढ़ने लगा। तो आपके सवाल का जवाब है कि जी हाँ, आप जो है बिना ग्रेनाइट फ्रेम के भी एल्यूमिनियम की खिड़की को लगा सकते हो, और इसमें कोई नई बात नहीं है। 10-15 साल पहले जो घर बने हैं वहां पर आप एक चीज क्लियरली देख सकते हैं कि वहां पर सिर्फ बॉटम में window sill को लगाया गया है और डायरेक्टली sliding window को फिट किया गया है। तो शुरुआत में बिना ग्रेनाइट फ्रेम के ही sliding window को डायरेक्टली खिड़की के ऊपर लगाया जाता था। पर आपको कुछ चीजों की तरफ ध्यान देना पड़ता है, जैसे कि सबसे पहली चीज ये आ जाती है कि आपकी window की जो प्लास्टरिंग होगा वो एकदम प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, यानी कि window उसमें परफेक्टली फिट होनी चाहिए, और जो कोई भी गैप्स बच जाते हैं तो उन गैप्स को जो है आपको अच्छे से फिल कर लेना है, जिससे कि बरसात का पानी जो है वो अंदर ना आ पाए। देखिए, ग्रेनाइट फ्रेम का सबसे मेन एडवांटेज ये होता है कि बाहरी पानी जो है वो जल्दी अंदर नहीं आ पाता है, तो ये सबसे मेन एडवांटेज आ जाता है। खास करके आपने देखा होगा जब भी हम window के लिए ग्रेनाइट फ्रेम का इस्तेमाल करते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ एक या फिर डेढ़ इंच बाहर की तरफ दिखाई देती है, बाकी का जो पूरा ग्रेनाइट होता है वो आपके ट्रैक के पीछे ढक जाता है। अब ये चीज तो आपको समझ में आ गई होगी कि चाहे खिड़की के लिए ग्रेनाइट की फ्रेम हो या फिर ना हो, आप जो है sliding window को लगा सकते हो। अब आपको कौन से कंडीशन में किस ऑप्शन की तरफ जाना चाहिए ये हम समझेंगे। अगर आपका बजट बहुत ही कम है, सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही कंडीशन में आपको जो है खिड़की के लिए ग्रेनाइट फ्रेम का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ग्रेनाइट का इस्तेमाल करने के बाद आपके अच्छे खासे पैसे जो है वो इस फ्रेम में लग जाते हैं। चाहे आप फ्रेम ना लगाए, पर आपको window sill को जरूर लगवा लेना है। और अगर हम फ्रेम लगाने की बात करते हैं तो इसके क्या क्या एडवांटेज होते हैं। अगर आपका बजट ठीक ठाक है, आप चाहते हैं कि आपकी window जो है दिखने में अच्छी दिखे, परफेक्टली फिट हो जाए, बरसात का पानी अंदर आने की कोई भी दिक्कत आपको ना हो, तो इस कंडीशन में आप जो है ग्रेनाइट की फ्रेम को लगा सकते हैं, जो कि एक अच्छा लुक आपके घर को देगा। तो इस वीडियो में हमने डिटेल देखा कि अगर आपको ग्रेनाइट की फ्रेम लगाते हैं तो क्या फायदे होते हैं और नहीं लगाते हैं तो क्या फायदे होते हैं। तो आप अपने घर के लिए कौन से ऑप्शन की तरफ जाना पसंद करेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। या फिर अगर आपके कोई इंटरेस्टिंग सवाल है तो उसके बारे में भी आप कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिए, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और वीडियो अगर आपको बहुत ज्यादा ही अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।